दया बस्ती नहीं होती सफाई, पानी के लिए लगाते हैं लाइन। एनबीटी न्यूज। दया बस्ती सेंट्रल डिस्ट्रिक्ट के द्या बस्ती की हालत बड़ी ही दयनीय है। यहां चारों तरफ कूड़े का ढेर लगा हुआ है। लोगों ने बताया कि यहां कभी कोई सफाई कर्मचारी नहीं आता है। इस कारण राहगीरों और स्थानीय लोगों को काफी दिक्कत हो रही है। हवा चलने पर कूड़ा सड़कों पर उड़ता रहता है। इससे रिक्शा और दोपहिया सवार राहगीरों को सबसे अधिक समस्या होती है। वहीं गंदगी के कारण बीमारियों के फैलने का खतरा भी बना हुआ है। लोगों अनुसार दूसरी पानी की लाइन बिछी होने के बाद भी लोगों के घरों में पानी की सप्लाई नहीं होती है। बड़ी यहाँ पीने के पानी की है। पानी की लाइन तो है, लेकिन उसमें पानी नहीं आता है। कई बार नगर निगम के अधिकारियों को इस समस्या से अवगत कराया गया है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं होती है। बार बार शिकायत करने पर पानी का टैंकर भेज दिया जाता है। समस्या लोगों का आरोप, इलाके में कभी नहीं आते सफाईकर्मी, कई घंटे इंतजार के बाद लोगों को टैंकर से लेना पड़ता है। पानी जर्जर हो चुकी है, यहाँ कभी भी हादसा हो सकता है। जब से वो यहाँ रह रही हैं, तब से उन्होंने यहाँ कभी सफाई कर्मचारी को सफाई करते नहीं देखा है। ये लंबे समय से कूड़ा पड़ा हुआ है, इससे तेज दुर्गंध आती है। लोगों को मुंह पर कपड़ा रखकर यहाँ से निकलना पड़ता है। कूड़े के ढेर की वजह से आसपास के आवारा पशु भी यहाँ दया बस्ती में रहने वाली माया ने बताया कि वह यहाँ करीब 35 सालों से रह रही हैं। दया बस्ती में सबसे ज़्यादा रेलवे कर्मचारियों के रहने के लिए मकान बने हुए हैं। कुछ में लोग रहते हैं, बाकी खाली खाली मकानों की हालत भी काफ़ी जमा होते हैं। दया बस्ती में रहने वाले अनिकेत ने बताया कि यहाँ गंदगी के बाद दूसरी सबसे बड़ी समस्या पीने के पानी की है। पाइपलाइन में पानी नहीं आता है। कई बार शिकायत करने पर यहाँ सप्ताह में दो दिन पानी का टैंकर आता है। पानी और गंदगी की समस्या को लेकर कई बार शिकायत की जा चुकी है, लेकिन अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया।